आज हम पढ़ेंगे आपकी सिवेक्स की बुक का चैप्टर 7 जिसका नाम है मार्केट अराउंड अस तो देखो हम मार्केट जाते हैं बहुत सी चीजों को खरीदने के लिए वजीटेबल सो बहुत सारी चीज़े होती हैं अगर हम इन चीजों के लिस्ट बना जो हम खरीदते ह इस चाप्टर में हम कुछ मार्केट के बारे में पढ़ेंगे यह समझेंगे कैसे जो सामान है ना बायर्स यानि कि बायर्स कौन होता है जो हम लोग होते हैं यानि कि खरीदने वाले ठीक है बायर्स कौन होते हैं तो सेलर्स कौन होते हैं तो सेलर्स कौन होते हैं तो सेलर्स यहां पे है weekly market को मतलब weekly market क्या होता है ठीक है तो weekly market को weekly इसलिए कहते हैं क्योंकि day किसी भी week है एक specific day पे होता है weekly markets में कोई भी permanent shop नहीं होती ट्रेडर्स अपनी एक दिन के लिए दुकान सेट करते हैं शाम को बंद करके फिर वो क्या करेंगे अग्ले दिन किसी और जगा पे लगाएंगी बहुत सारे हजारों मार्केट ऐसे weekly market इंडिया में लोग अपनी requirement को पूरी करने के यहां पे आते हैं बहुत सारी चीज़े हैं जो है सस्थी रेट में हमें अवालेबल हैं वहत सारी चीज़े क्योंकि देखिए जो पॉर्मेनर बेल्डिंग में शॉप होते हैं उनका खरचा होता एक्स्पेंडिश्र होता है जिसके रेंट देना होता है एलेक्ट्रिसिटी देना होते है गवर्मेंट को फीस यान कि पे यह जो पर्मेरंट बिल्डिंग्स वाले होते हैं वह वर्कर हाय करते हैं लेकिन वीकली मार्केट वाले जो उन्हें वर्कर हाय करने के बदर होते हैं क्योंकि उनके फैमिली मेंबर ही उनके हल्प करते हैं वीकली मार्केट में इतना खर्चा नहीं होता लेकिन जो पर्मेरंट तो उनमें competition रहेगा, अगर कोई दुकान वाला किसी भी समान को, कोई इमानलो शूस है, महंगे में दे रहा है, तो लोग क्या करेंगे, तो लोग दूसरी दुकान पे चले जाएंगे, जहां पे वही सूस मिल रहे हैं, तो इसे क्या होता है, मतलब लोग जहां होता है, सस्ता ह आपको वही मिल जाएगा, आपको किसी और जगा पे जाने की ज़रत नहीं पड़ीगा, अलग अलग चीजों को खरीदने के लिए, लोग ऐसे मार्केट में जाना पसंद करते हैं, प्रिफर करते हैं, जहां पे उनकी अपनी चोईस हो, बहुत सारी वराइटी हो, समानों की, अब शॉप्स हमारी जो नेबर हुड में होती हैं, तो हमने देखा कि वीकली मार्केट जो है वो वराइटी आफ गुड को आफर करते हैं, बहुत सारी गुड्स में अब आफर करते हैं, जो समान है, गुड्स है, हम दूसरे तरीकों के मार्केट से भी खरीदना पसंद करते लोग तो बहुत साइध दुकाने होती हैं जो कि goods sell करती है, services provide करती है, हमाई नेवरूर में, हम दूद खरीते होंगे, डेरी से, groceries, departmental store से, stationery, eatable, medicine, दूसरी दुकाने से लेते हैं, ठीक है, बहुत साइध दुकाने जो हैं, पर्मनेंट होती हैं, लेकिन कुछ होती हैं, रोड अब यह दिए सुजातर कविता का क्या है कि सुजातर अर जो कविता है वर सेंट तो बाइ ग्रोसरी फ्रम देर नेबर हुड़ोड शॉप उन्हें भेजा गया था अपनी नेबर की शॉप से कुछ समान लाने को यह शॉप वो थी जहां पर वह ज्यादा तर जाया करते यहां तो अपर आजब भीड ती शॉप ओनर मैनेज शॉप अरसल फिर तो में हलपर यहां कि जो शॉप ओनर थी जुचान थे वह अपनी दुकान को मैनेज करते तो दो हल्पर के साथ जब वो अंदर गए शॉप के अंदर सुजाता कविता तो शॉप ने अपनी लेस्टो ने डि देखा और दूसरे शेल्फ में उसने टूथपेस्ट, टैलकम पाउडर, शैंपू और हेर रायल देखा अलग अलग ब्रांट्स देखी तो अलग अलग कलर्स जो थे ना अट्राक्टव लग रहे थे जमीन पर कुछ सैक पड़ी थी तो बीस मेंट लग गए उसे वे करने में पाक करने में फिर शुजाता ने अपनी नोटबुक दिखाई फिर विमन ने अमाउंट को मतलब विमन को मतलब उस औरत ने ना जो वहां के ओनर थी तो उसने अपनी नोटबुक में मतलब 3000 रुपीज नोट कर लिया अपने बड़ी रजिस्टर में फिर नोट कर लिये ठीक है तो फिर सुजाता ने भारी बैक्स वह भार लाई फिर जो उसकी फैमिली है वो अगले महीने पैसे दे देगी ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ देखिए यहां पे है शॉप्स जो होती होते हैं हम उसमें किसी भी संडी मंडे कभी भी जा सकते हैं और हमारी घर के पास होती है बायर जो सेलर होते हैं देखिए जो दुकानदर होते हैं जो हम लोग होते हैं हम एक दूसरे को जानते होते हैं इसलिए हम क्या कर सकते हैं कि वह जो दुकानदर है वहमें क्रेडिट यानि कि उधार हमें समान देता है तो इसका मतलब क्या हो जो आप पैसे बाद में देता है जैसे कि सुझाता के केस में हमने देखा था ठीक है के लिए के बाते काफताप पाफ की स्टोरी देख लेंगे दा फॉल्सेलर। जो की एक फोल सेलर है सिटी में तो इसमें हमें पूरी चाप्टर में मारकेट सऑ अविक्वालीटि जो है क्योंकि शिवे छेएमें को अपैमें को अटिक वारे्ली Candainulos समझाया गया है तो वीड немे like share subscribe जरूर कीजिए thank you so much take care आपने friends के साथ जरूर शेयर कीजिए thank you so much take care